हाय एवरीवन, इस वीडियो में JHARKHAND GK का एक प्रैक्टिस सेट करते हैं जो JPSC और जेएसएससी के एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में JHARKHAND GK से बनने वाले 30 महत्वपूर्ण सवाल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं JHARKHAND GK practice set संख्या 21। तो इस सेट का पहला सवाल है, झारखंड के प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन थे? तो झारखंड के प्रथम व्यक्ति किसे है, कौन है जिसे अशोक चक्र मिला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रणधीर वर्मा। अगर पूछे परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता कौन है, तो परमवीर चक्र जो है अल्बर्ट एक्का, जिसे 1971 में भारत पाक युद्ध में वीरगति के बाद मिला था। और अशोक चक्र रणधीर वर्मा, परमवीर चक्र अल्बर्ट एक्का। दूसरा, अगर पूछे रणधीर वर्मा चौक है कहाँ पे, तो सही आंसर हो जाएगा रणधीर वर्मा चौक धनबाद जिले में स्थित है। दूसरा सवाल है, अति महत्वपूर्ण सवाल है, कार्ल मार्क्स ने किस विद्रोह को भारत की प्रथम जन क्रांति कहा है? तो भारत की प्रथम जन क्रांति किस विद्रोह का कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संथाल विद्रोह। और ये महत्वपूर्ण सवाल है, कई एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। और संथाल विद्रोह हुआ कब था अगर ये पूछा जाए तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1855 में। और इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? सिद्धो कान्हू, चांद भैरव। और सिद्धो कान्हू चांद भैरव जो थे आपस में सभी भाई थे। और सिद्धो कान्हू की दो बहनों का भी इस विद्रोह में योगदान था। कौन कौन थे? फूलो और झानो। तो का भारत की प्रथम जन क्रांति संथाल विद्रोह, जिसे कार्ल मार्क्स के द्वारा कहा गया है, भारत की प्रथम जन क्रांति कब हुआ था? 1855 में। और संथाल विद्रोह झारखंड के संथाल परगना क्षेत्र में मुख्य रूप से हुआ था। अगला सवाल तीसरा देखते हैं, झारखंड राज्य में साइंस सिटी की स्थापना कहाँ की गई है? तो साइंस सिटी की स्थापना झारखंड में कहाँ की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। तो रांची इसका सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, संथाली भाषा भारत के आठवीं अनुसूची में किस वर्ष शामिल किया गया? तो भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में संथाली भाषा को किस वर्ष शामिल किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2003। और आठवीं अनुसूची का संबंध, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध किस से है? भाषा से संबंधित है। और आठवीं अनुसूची में अभी मान्यता प्राप्त भाषाओं की संख्या कितनी है? 22। और मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में टोटल कितने भाषा शामिल थे? 14 भाषा। ये भी महत्वपूर्ण है। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री कौन थी? तो झारखंड की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री जो है जोबा मांझी थी। तो सही आंसर हो जाएगा जोबा मांझी। और जोबा मांझी का एक प्रमुख बुक है अलोन बहा। तो अलोन बहा किसकी रचना है? जोबा मांझी, ये भी महत्वपूर्ण है। और जोबा मांझी झारखंड की प्रथम कैबिनेट मंत्री थी। अगला, झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोडरमा। और कोडरमा को भारत की अबरख राजधानी भी बोला जाता है। अगर पूछे भारत की अबरख राजधानी तो कोडरमा। और गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? कोडरमा में। अगला, छोटा नागपुर संयुक्त संघ की स्थापना किसने किया था? तो छोटा नागपुर संयुक्त संघ की स्थापना किसने किया था? सुखदेव महतो। अगर पूछे किस वर्ष हुआ था? 1954। तो छोटा नागपुर संयुक्त संघ की स्थापना सुखदेव महतो के द्वारा 1954 में।
अगला, रामगढ़ राज्य के किस राजा ने पद्मा को अपनी राजधानी बनाया? तो पद्मा को अपनी राजधानी बनाने वाला रामगढ़ राजा राज्य के राजा कौन थे? ब्रह्मदेव नारायण सिंह। और रामगढ़ राज्य की स्थापना कब हुई थी? तेरह सौ अड़सठ में बागदेव सिंह के द्वारा। अगला क्या है? जयपाल सिंह के सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो जयपाल सिंह के सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुकरा पाहन। और जयपाल सिंह ने झारखंड में एक राजनीतिक पार्टी का गठन किया था, उस पार्टी का नाम क्या था? झारखंड पार्टी। और झारखंड पार्टी का गठन कब हुआ था? 1950 में। और इस झारखंड पार्टी का विलय किस पार्टी में हुआ था? कांग्रेस में। कब? उन्नीस सौ तिरसठ में। यह भी महत्वपूर्ण है। मुंडा एंड their country नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुंडाज एंड their country नामक पुस्तक के लेखक जो है कौन हुए हैं? शरद चंद्र राय। तो शरद चंद्र राय द्वारा लिखित पुस्तक है मुंडाज एंड their country. अगला, दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब हुआ? दामोदर घाटी निगम की स्थापना जो है 1948 में हुआ है। और किस परियोजना के तर्ज पर बनाया गया है? तो परियोजना का नाम है अमेरिका के टेनेसी वैली घाटी परियोजना के तर्ज पे दामोदर घाटी परियोजना का गठन हुआ है। और दामोदर घाटी परियोजना, दामोदर घाटी निगम की किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो किन दो राज्यों की? झारखंड प्लस पश्चिम बंगाल, झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। और दामोदर घाटी निगम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कोलकाता में। अगला, झारखंड निर्माण के वक्त कितने जिले थे? तो झारखंड जब 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड राज्य का निर्माण हुआ तो जिलों की संख्या 18 थी। और झारखंड निर्माण के वक्त प्रखंडों की संख्या कितनी थी? 212, ये भी महत्वपूर्ण है। और वर्तमान में जिलों की संख्या 6 है, यानी कि राज्य निर्माण के बाद वर्तमान में जिलों की संख्या 24 है और राज्य निर्माण के बाद 6 नए जिलों का गठन हुआ, ये भी महत्वपूर्ण है। अगला, झारखंड विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे? तो झारखंड विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर जो थे डॉक्टर विश्वेश्वर खां। तो विश्वेश्वर खां जो थे झारखंड विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर थे। अगला, जमशेदपुर शहर की स्थापना किसने की? तो जमशेदपुर शहर की स्थापना किसने की है? जमशेदजी नौसवार नौसेरवान जी टाटा। तो जमशेदजी नौसेरवान जी टाटा के द्वारा जमशेदपुर शहर की स्थापना की गई है। अगर पूछे जमशेदपुर शहर जो है पुराना किस कस्बे का भाग है? तो साक्षी नामक जगह का ही भाग है। और जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है? सोनरेखा और खरकई नदी के किनारे। अगला, झारखंड की सबसे पश्चिमी जिला कौन है? तो झारखंड की सबसे पश्चिमी जिला कौन है? गढ़वा। तो गढ़वा झारखंड की सबसे पश्चिमी जिला है। और गढ़वा से एक और सवाल पूछा जाता है, तो झारखंड एकमात्र जिला जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ लगती है, तो गढ़वा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? 15 नवंबर 1875। और 15 नवंबर को ही बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर ही झारखंड का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और बिरसा मुंडा की मृत्यु कब हुई थी? 9 जून उन्नीस सौ ईस्वी को। कहाँ पे? रांची जेल में, हैजा से। और बिरसा कितने वर्ष बचे थे? 25 वर्ष। इस वाला आईआरबी में पूछा गया था।
रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किसने की? रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना एम एन राय के द्वारा किया गया। तो सही आंसर हो जाएगा एम एन रॉय। तो radical democratic party M N Roy के द्वारा स्थापित। अगला क्या है, झारखंड विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो झारखंड विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? बागुन सुम्ब्रई। लेकिन आपको एक यहाँ कमेंट करके एक सवाल का आंसर देना है, झारखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम अध्यक्ष का नाम बताना है, उपाध्यक्ष तो बागुन सुम्ब्रई थे। अगला, झारखंड के प्रथम अंग्रेजी दैनिक पत्र कौन सा था? तो झारखंड के प्रथम अंग्रेजी दैनिक पत्र जो थे डेली प्रेस थे। तो सही आंसर हो जाएगा डेली प्रेस। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला जो है रांची हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जबड़ा जबरा पहाड़िया किसका उपनाम है? तो जबरा पहाड़िया जो है तिलका मांझी का उपनाम है। और तिलका मांझी का जन्म कब हुआ था? 1750 में। और तिलका मांझी ने कौन सा विद्रोह किया था? तिलका मांझी द्वारा किया गया विद्रोह का नाम क्या था? तिलका विद्रोह। और तिलका मांझी को फांसी कब दिया गया था? 1785 में। कहाँ पे? भागलपुर में। अगला, अरहर की खेती सर्वाधिक किस जिले में होती है? तो अरहर की खेती सर्वाधिक जो है पलामू में होती है। तो सही आंसर हो जाएगा पलामू। अगर पूछे अरहर तिल अरहर तिलहन और मूंगफली की खेती झारखंड में सर्वाधिक कहाँ पे होती है? पलामू में। अगला सवाल देखते हैं, झारखंड के सबसे ऊंचा पर्वत कौन है? तो झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत कौन है? पारसनाथ जो है झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पैंसठ मीटर है। अगर फीट में पूछे तो चौवालीस सौ अस्सी फीट, दोनों सवाल पूछा गया है। और पारसनाथ जो है किस धर्म का प्रमुख केंद्र है? जैन धर्म का। और पारसनाथ जो है झारखंड के किस जिले के अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गिरिडीह जिले के अंतर्गत आता है। दलमा पहाड़ी कहाँ पे स्थित है? तो दलमा पहाड़ी जो है जमशेदपुर में है। और अगर पूछे दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में है तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्वी सिंहभूम। अगला, किसे हजारीबाग का जतीन बाघा कहा जाता था? तो हजारीबाग का जतीन बाघा किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राम विनोद सिंह। तो राम विनोद सिंह को हजारीबाग का जतीन बाघा कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, विधानसभा में कौन छोटा नागपुर किसके आदिवासी नेता शामिल थे? तो सॉरी, विधानसभा यहाँ हो गया, संविधान सभा में, संविधान सभा में छोटा नागपुर क्षेत्र से आदिवासी नेता कौन शामिल थे? तो संविधान सभा में छोटा नागपुर क्षेत्र से शामिल आदिवासी नेता जयपाल सिंह थे। तो सही आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह। अगला, पंचपरगना क्षेत्र में प्रचलित भाषा का नाम क्या है? पंचपरगना क्षेत्र में प्रचलित भाषा का नाम है पंचपरगनिया। तो पंचपरगनिया भाषा किस क्षेत्र में प्रचलित है? पंचपरगना। अठासवां सवाल, पद्मा का किला किस जिले में स्थित है? तो पद्मा का किला जो है झारखंड के हजारीबाग जिले में स्थित है। तो सही आंसर हो जाएगा हजारीबाग में। और पद्मा किला किसके द्वारा निर्मित है? आपको कमेंट करके बताना है। वो रामगढ़ राज्य के राजा थे।
और पदमा जो है रामगढ़ राज की आखिरी राजधानी भी थी। और वर्तमान में इस किले को झारखंड सरकार ने अपने हैंडओवर में ले लिया है और यहाँ पे पुलिस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया गया है। अगला, बिरसा आंदोलन का प्रमुख केंद्र कहाँ था? तो बिरसा आंदोलन का प्रमुख केंद्र खूंटी था। और खूंटी एक नया जिला कब बना था? 2007 में। और बिरसा आंदोलन कब हुआ था? अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में बिरसा आंदोलन हुआ था। किसके नेतृत्व में? बिरसा मुंडा के। तो झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? तो झारखंड जो है भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। तो सही आंसर हो जाएगा उत्तर पूर्वी। ये थे JHARKHAND GK से बनने वाले तीस महत्वपूर्ण सवाल जो आने वाले एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। Thanks for watching, मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक पुराने वीडियो देखते रहिए।